हेलो एवरीवन, आज की रेसिपी उन सभी के लिए है जो कि बिना Gas जलाए कुछ टेस्टी और Healthy बनाकर खाना चाहते हैं। और ये नाश्ता ऐसा है जिसे बनाकर खाने से आपका पेट भी भरेगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। जो लोग हॉस्टल या पीजी में रहते हैं, कई बार उनके पास Gas चूल्हा नहीं होता है, पर उन्हें कुछ टेस्टी खाना है और जिसे पेट भी भरे, तो इस तरीके की रेसिपी वो ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाती है। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो वाइट ब्रेड ले लिए हैं। आप इस तरीके से, आप इससे जो बड़े वाले साइज़ वाले ब्रेड आते हैं उन्हें भी ले सकते हैं और इसके इस तरीके से साइड काट करके हटा देंगे। ये आपकी चॉइस है, अगर आप नहीं हटाना चाहते हैं तो मत हटाइए। और अगर आप इस नाश्ते को और भी Healthy बनाना चाहते हैं तो वाइट ब्रेड की जगह ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक बोल ले लेंगे और यहाँ पर इसमें मैंने ये वन थर्ड कप के करीब है हंग कर्ड डाल देंगे और इसमें साथ ही ये मेयोनी डाल देंगे। मैंने ये सिंपल वाला जो दही होता है उसी को आप एक किसी स्ट्रेनर में छान लीजिए और या फिर कपड़े से आप छान सकते हैं और ले लीजिए। अब यहाँ पर हाफ टी स्पून के करीब है ये ओरेगेनो है और इसमें हाफ टी स्पून ही चिली फ्लेक्स डालेंगे। ये दोनों चीज़ें भी जो हॉस्टल में रहते हैं उन्हें बहुत ईज़िली मिल जाएंगी। आप जब ऑर्डर में पिज़्ज़ा या कुछ ऐसा मंगाते हैं तो आपको पैकेट मिलते हैं, आप उससे ले सकते हैं। अब इसमें साथ ही नमक डालेंगे, काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और इन सभी को एक बार अच्छी तरह से मिला देंगे। ये बहुत ही इजी सा है, मतलब ये जो हॉस्टल या पीजी में स्टूडेंट्स रहते हैं ये वो लोग बहुत ही ईजिली बना सकते हैं। इसके बाद ये वेजिटेबल्स हैं, आप जो भी चाहें मार्केट से वेजिटेबल्स ला सकते हैं। यहाँ पर मैंने कैप्सिकम डाला, इसके बाद कैबेज डाल देंगे। इन सभी को बारीक बारीक चॉप कर लिया है। अब इसके साथ ही इसमें बारीक कटा हुआ खीरा डाल देंगे और ये थोड़ा सा टमाटर है, इसे भी बारीक काट करके डाल देंगे। आपके पास जो भी सब्जियां अवेलेबल हैं आप उन्हें डाल लीजिए। और ये दो हरे मिर्च है, इन्हें भी डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से डालें, कम या ज़्यादा जैसा भी आपको पसंद है। इसके बाद इन सभी सब्जियों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। आपने देखा ये बहुत ही इजी तरीके से बनने वाला है। इसमें बस सब्जियां, हंग कर्ड एंड मेयोनी पड़ी। मेयोनी भी अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर लीजिए। इसके बाद यहाँ हमने ब्रेड ले लिया जो हमने काट करके साइड रखे थे और ये जो हमने मिक्सचर बनाकर तैयार किया है इसको इसके ऊपर इस तरीके से स्प्रेड कर देंगे। और ये देखिए बिल्कुल झटपट बनने वाला नाश्ता बन करके तैयार है। इसे आप कट कर लीजिए अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। और ये लीजिए बहुत ही टेस्टी और Healthy नाश्ता बन करके तैयार है।
कई बार घरों में अचानक से बच्चे खाने की डिमांड करते हैं तो आप इस तरीके का sandwich बनाकर उन्हें दे सकते हैं। आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अच्छा लगा हो तो वीडियो को LIKE कर लें, channel को SUBSCRIBE करके पास में बेल आइकन दबा लें। Thanks for watching.